नाकपूर महानगर पालिका के चर्चित क्रीडा घोटाले में कोट से फैसला गया है अतरिक्त मुखे न्याए दर्ण अधिकारी ने मंगलवार को ठोस सबोतों के आभाव में सभी 108 आरोपियों को निर्दोश बरी कर दिया नाकपूर महानगर पालिका के चर्चित क्रीडा घोटाले में कोट से फैसला गया है आपको बता दे कि अतरिक्त मुखे न्याए दर्ण अधिकारी ने मंगलवार को ठोस सबोतों के अभाव में सभी 108 आरोपियों को निर्दोश बरी किया है कौर्तिलब रही कि 2001 में दर्ज इस मुकदमे के निप्टारे में करीब 22 वर्षों का समय लगा है इस मामले में 99 वर्तमान वपूर्वनगर सेवक, सामगरी विक्रेता और मनपा अधिकारियों को आरोपी बनाया गया था दरसल वर्ष 2000 में राज्य में कॉंगरस और राष्ट्रवादी कॉंगरस पाठी की सत्ता थी नाकपूर महानगर पालीका में भारतिय जनता पाठी सत्ता में थी तब नाकपूर मनपा में करीडा सामगरी घोटाले के आरोप लगे थी दावा किया जा रहा था कि इन नगर सेवकों ने बेगेर किसी मन्जूरी के अपने वाड में क्रीडा सामगरी वित्रित की जिसका खर्च मनपा के खाते में जोड़ा गया था उसके बाद इस मामले में ततकालीन मुख्यमंतरी विलासराओ देश्मुक ने नगरविकास विभा के ततकालीन सचीव ननलाल के धक्ष्टा में समित्ती गठित की थी इस समिती ने लाखों के प्रस्टाचार का उल्ले किया था जिसके बाद सदर पुलिस थाने में आरोपियों के खिलाफ भादवी 420, 404 और 468 के तहत मामला दर्च किया गया था बाद में राज्य सरकार ने इसके जाच आर्थी कप्राशाखा को सौपी थी इसके करीब 4 फर्ष बाद 4 शिट जायर हुई थी इस मामले में आरोपियों की ओड से एडविकेट चंदरशेखर जलतारे एडविकेट प्रफूल मोहगावकर एडविकेट उदे डबले और एडविकेट सुभाज खारे ने अपना पक्ष रखा था फिलहाल ठो सबुतों के अभाव में सभी 108 आरोपियों को निर्दोश बरी किया गया है इन बिसे न्यूस के लिए कैमरा परसन अखिलेश भरदवाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट झाल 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 झाल